दोस्तों सिव पुराण में बताया गया कि जो बेटी बिवा के लायक हो गई हो या जो कुआरी अवस्था में हैं उनके लिए बताया गया है कि बेटी काम करो ये ठीक है मना नहीं है पर सुबा का एक बाए इश्नान करना जरूरी होता है इसके बाद भले ही काम करके मुख गंदा हो जाए या कपड़े गंदे हो जाए तब साम तक दुबारा इसनान कर लो लेकिन सुबा का इसनान जरूरी होता है जो बेटियां दोपहर को स्नान करती है या रात को ही नहाती है सुबा बिना नहाय खाना बना लेती है सुबा एक बार भी नहीं बना आती है कुवारी है बिवा के लायक है तो जहां बिवा करके जाती है तो वहाँ पर कुछ ना कुछ मान सिक्टेंसन परिवार में खटर-पटर होती ही रहती है ऐसा सिव पुराण में स्वयम सिव भगवान ने बताया है या किसी ना किसी रूप में पत्पत्नी में कलेश या परिवारी कलेश को झेलना ही पड़ता है अगर वो शुबा स्नान ना करके केवल दोपहर या रात को ही ना आती है तब चाहे वो कुवारी बेठिया हो या कोई स्तिरी हो अगर दोपहर या रात को स्नान करती है सुबा एक बार भी स्नान नहीं करती है केवल रात ये दोपहर को ही स्नान करती है उन्हें दुख ही जेलना पड़ता है इस उपाय को भागवान शिव ने अपनी सिव पुरान में स्वयम बताया है जिन लोगों को मेरी बातों पर भरोसा ना हो वो स्वयम सिव पुरान उठा कर पड़ सकते हैं